हेलो एवरीवन, मैं हूं narendra Panchal. इस चैनल के माध्यम से हम लोग itihas को ट्रिक के माध्यम से समझने का प्रयास कर रहे हैं। ट्रिक के माध्यम से हमें याद रहता है, डिटेल तो आपने पढ़ी होगी और ट्रिक के माध्यम से आपका एक प्रकार का ये रिवीजन है। चैनल पर एक पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है जिसमें ट्रिक के माध्यम से मैंने आपको समझाया है। तो itihas जो है उसके जनक का नाम है हेरोडोटस, ठीक है। तो itihas के जनक का नाम है हेरोडोटस। और itihas को अगर हम इसको अलग अलग करें, इति अलग कर दे और हास अलग करें, इति का मतलब ऐसा और हास मतलब हुआ, मतलब ऐसा हुआ, ठीक है, ऐसा हुआ था, यही आपका क्या है, itihas, ठीक है। itihas को सुविधा की दृष्टि से हम तीन भाग में बांट दें तो प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास और आधुनिक इतिहास। इस प्रकार से itihas को हम पढ़ेंगे तो हम प्राचीन इतिहास को ट्रिक के माध्यम से समझने का प्रयास कर रहे हैं। तो प्राचीन इतिहास को समझने की ट्रिक है, प्राचीन शिव महान जब मगध हसीन मासुकाओं में यूनानी शक कर गुप्त रूप से बढ़े त्रिकोणी संघर्ष में। क्या है? प्राचीन शिव महान जब मगध हसीन मासुकाओं में यूनानी शक कर गुप्त रूप से बढ़े त्रिकोणी संघर्ष में। तो देखिए, प्राचीन का मतलब यहाँ पर प्रा से मतलब पाषाण काल, पूरा पत्थरों का जो काल था हमने पढ़ा था इससे पहले वाले भाग में, वो भी ट्रिक मैंने बनाई थी, है ना। तो प्राचीन यानी कि पाषाण काल, ठीक है। सी से मतलब यहाँ पर सिंधु घाटी सभ्यता, ठीक है। और व से वैदिक काल, जो आपका ऋग्वैदिक काल है, है ना, और चारों वेदों के बारे में जानकारी, वो वैदिक काल है। फिर महान से क्या बना, महाजनपद काल, ठीक है। तो भारत क्या है, सोलह महाजनपदों में बटा हुआ था, तो वो है आपका महाजनपद काल। जब तो एक तो जैन धर्म है और एक ब से बौद्ध धर्म है यहाँ पर। और मगध की बात करें तो मगध क्या है, एक राज्य है, तो मगध राज्य का उत्कर्ष, एक शक्तिशाली साम्राज्य था मगध। तो प्राचीन शिव महान जब मगध, क्या बना, प्राचीन शिव महान जब मगध, यानी कि पाषाण काल, सी से सिंधु घाटी सभ्यता, व से वैदिक काल, और महान से महाजनपद काल, जैन धर्म और फिर बौद्ध धर्म और फिर मगध राज्य का उत्कर्ष। फिर आगे लिखा है हसीन मासुकाओं में, ह से आपका ये मगध साम्राज्य है ना, इस पर कुछ वंशों ने राज किया है, तो ह से क्या आएगा आपका, हर्यक वंश, सी से शिशुनाग वंश, ठीक है, न से नंद वंश। तो हसीन क्या बना है, हसीन, हर्यक वंश, शिशुनाग वंश, नंद वंश, फिर माशुका, ठीक है, तो माँ से क्या बना, मौर्य वंश, सु से शुंग वंश और क से का से कण्व वंश, ठीक है, हसीन मासुकाओ ओ। तो यहाँ पर लिखा है हसीन मासुकाओं में, तो ये आपका बना हसीन मासुका ओ, ओ मतलब आंध्र सातवाहन वंश, ठीक है, आंध्र सातवाहन वंश, ये आपका यहाँ पर बना हसीन मासुकाओ में। तो में से कुछ भी यहाँ पर नहीं बना है, ह से हर्यक वंश, शिशुनाग वंश, नंद वंश, मौर्य वंश, शुंग वंश, कण्व वंश और आंध्र सातवाहन वंश। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो डिटेल तो आपने पढ़ी होगी, लेकिन ट्रिक के माध्यम से क्या एग्जाम में हमें तुरंत याद रह जाता है और वहां पर हमारे क्वेश्चन गलत होने का चांस बिल्कुल कम रहता है। तो आगे क्या है, यूनानी शक कर गुप्त रूप से बड़े त्रिकोणी संघर्ष में, यूनानी शक कर गुप्त रूप से बड़े त्रिकोणी संघर्ष में। तो अब क्या है यूनानी शक कर, तो यहाँ पर क्या है, ये विदेशी आक्रमण करता है। तो यूनानियों ने आक्रमण किया, उसके बाद शकों ने, फिर कर से यहाँ क्या कुषाण और हूण लोगों ने, फिर गुप्त रूप से मतलब गुप्त काल, फिर उसके बाद बड़े से वर्धन वंश। इस प्रकार से ये सभी क्या है, एक itihas को, प्राचीन इतिहास को समझने का एक क्रम है। आप इसी प्रकार से पढ़ेंगे तो पूरा आपका सिलेबस कवर हो जाएगा। तो वर्धन वंश की बात करें तो वर्धन वंश का प्रतापी राजा हुआ है आपका हर्षवर्धन, ठीक है। और कन्नौज इसकी राजधानी थी। तो कन्नौज में क्या हुआ, कन्नौज को प्राप्त करने के लिए त्रिकोणीय संघर्ष हुआ। राजपूत प्रतिहार, बंगाल के पाल और राष्ट्रकूट जो राष्ट्रकूट वंश है, इन तीनों के बीच में जो है संघर्ष हुआ। और इसमें प्रारंभ किसने किया था, राजपूत प्रतिहार वंश ने इसका प्रारंभ किया था और जीत भी उन्हीं की हुई। इसके बाद भारत पर मुस्लिम आक्रांताओं के द्वारा आक्रमण किया गया और इसके बाद अब मध्यकालीन itihas यहाँ पर हमारा शुरू हो जाएगा। अच्छी तैयारी कीजिए, मेरी शुभकामनाएं आपके साथ है। उम्मीद करता हूँ आप जरूर एग्जाम में सफल हो जाएंगे। आप किसी भी कार्य को करते हैं तो पूरा मन लगा कर करें, पूरी मेहनत से करें। किसी भी कार्य को करें आप तो पूरा ही करें, उसको अधूरा नहीं छोड़ें। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। इसी प्रकार की ट्रिक और प्राप्त करने के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिल जाए और जो है अच्छा लगे तो इसको दोस्तों लोगों में शेयर कीजिए। ये एक पूरा क्रम है, इसी माध्यम से आप पढ़ाई करेंगे तो आपको एक प्रकार का itihas पर बहुत अच्छी आपकी पकड़ हो जाएगी। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपको।